26 जनवरी, सरस्वती पूजा बना दिव्य संयोग, बसंत पंचमी, घर में यहाँ रख दें मोर पंख। स्टूडेंट, कलाकार, बिजनेसमैन सभी करें ये काम, मिलेगी निन्यानवे प्रतिशत तरक्की और सफलता, चारों ओर से धन आएगा। दोस्तों, माघ महीने के शुक्ल पक्षी पंचमी तिथि को बसंत पंचमी कहा जाता है। इस दिन का धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टि से भारतीय समाज में काफ़ी महत्व रहा है। पुराणों के अनुसार इस दिन ब्रह्मा जी ने देवी सरस्वती का सृष्टि में आवाहन किया था और देवी का प्रागट्य हुआ था। यही वजह है कि युग युग से इस दिन लोग देवी सरस्वती की पूजा करते आए हैं। इस दिन ज्ञान की दृष्टि के लिए और बच्चों की शिक्षा शुरू करने की परंपरा रही है। दोस्तों, इस बार बसंत पंचमी का पर्व 26 जनवरी दिन गुरुवार को मनाया जाएगा। इस दिन माँ सरस्वती की पूजा का शुभ मुहूर्त है 26 जनवरी को सुबह सात बजकर नौ मिनट से दोपहर यानी कि दो बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, इस बार की बसंत पंचमी पर कई वर्षों बाद बहुत ही अद्भुत संयोग बन रहे हैं। इस बसंत पंचमी पर रवि योग, सर्वार्थ सिद्ध योग, अमृत सिद्ध योग और कई सारे दुर्लभ शुभ संयोगों का संगम हो रहा है। इनके साथ ही मकर यानी कि इस बार कई ग्रहों की युति बनी हुई है, जैसे कि सूर्य का मकर राशि में, तो वहीं इसमें बुधादित्य राजयोग का निर्माण होना, तो वहीं शनिदेव का अपने स्वयं की राशि में कुंभ राशि में यानी कि स्वराशि में बैठना, कई ग्रहों के शुभ योग से और कई ग्रहों के धन योग के निर्माण करने से बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं। साथ ही कई ग्रह जो इस समय अपने अपने यानी कि विशेष स्थान पर ग्रहण किए हुए हैं, जो राजयोग और धनयोग का निर्माण कर रहे हैं, जो दुर्लभ संयोग की वजह से इस बार की यह बसंत पंचमी और भी ज़्यादा खास हो गई है। इस बसंत पंचमी पर किए गए पूजा और उपाय बहुत ही जल्द शुभ फल प्रदान करने वाले होंगे। यह दिन माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास दिन माना जाता है। बसंत पंचमी का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन को अबूझ मुहूर्त भी कहा जाता है। इस दिन आप किसी भी प्रकार के शुभ कार्य कर सकते हैं। इस दिन शुभ कार्य करने के लिए जैसे कि शादी विवाह, कारोबार का आरंभ, गृह प्रवेश, मकान की नींव, मुंडन कार्य आदि भी शुरू किए जा सकते हैं। साथ ही साथ पंचांग देखने की इस दिन जरूरत नहीं है। यह दिन सभी यानी कि शुभ कार्य के लिए यानी बहुत ही शुभ माना जाता है। बसंत पंचमी पर माँ सरस्वती की पूजा करने के साथ यहाँ रख दें मोर पंख, निन्यानवे प्रतिशत चारों ओर से मिलेगी सफलता। बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा करने से माँ सरस्वती का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन लोग माँ सरस्वती से विद्या और वाकपटुता की प्रार्थना करते हैं। बसंत पंचमी बसंत ऋतु में मनाई जाती है। बसंत प्रेम का, हर्ष का, उल्लास का समय है। यह दिन प्रेम यानी दोस्तों के लिए सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन माँ सरस्वती के साथ कामदेव और रति देवी की भी पूजा करने से प्रेम में सफलता मिलती है, सच्चा प्यार मिलता है, दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ता है, दाम्पत्य जीवन लंबा और सुखमय होता है। बसंत पंचमी पर देवी सरस्वती के विशेष पूजन से कटुवाणी से मुक्ति मिलती है, अध्ययन में सफलता मिलती है। बसंत पंचमी के दिन सभी को, चाहे वह विद्यार्थी हों, बिजनेसमैन हो, कारोबारी हों, कलाकार हों, आप कोई भी काम करते हो, माँ सरस्वती की पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार सरस्वती देवी की महिमा से, इनकी कृपा से मंद बुद्धि भी महान विद्वान यानी महान मंद बुद्धि भी महान विद्वान बन सकते हैं। हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती के पूजन में मोर पंख जरूर शामिल करें। मोर पंख का हिंदू और धर्म में विशेष महत्व होता है। मोर पंख को बहुत ही पवित्र माना गया है। मोर पंख में सभी देवी देवता और नवग्रहों का वास माना जाता है। मोर पंख में दुर्भाग्य को दूर करने की शक्ति होती है। बसंत पंचमी पर मोर पंख का विशेष महत्व होता है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने सबसे पहले बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती का पूजन किया था। तभी से बसंत पंचमी का पर्व मनाने की परंपरा चली आ रही है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण जी को मोर पंख अति प्रिय है, इसलिए बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती के पूजन में मोर पंख जरूर शामिल किया जाता है। बसंत पंचमी के दिन प्रातःकाल उठकर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर स्नान करके पानी में नीम के पत्ते डालकर स्नान करना चाहिए। फिर स्नान ध्यान करके माँ सरस्वती का पूजन करें। पूजन करने के बाद फिर आप एक मोर पंख ले लें। मोर पंख को माँ सरस्वती के चरणों के पास रख दें, यानी कि उनके पास रख दें, और फिर आप माँ सरस्वती की पूजा करें। ओम सरस्वती नमः इस मंत्र का जाप करें और फिर आप अपनी मनोकामना बोलते हुए इस मोर पंख को अपने दाहिने हाथ में उठा लें। दाहिने हाथ में उठाने के बाद मोर पंख को फिर से अपनी मनोकामना बोले, माँ सरस्वती को प्रणाम करें और फिर आपकी जो भी मनोकामना हो, नौकरी, बिजनेस, व्यापार, संतान, विवाह, जो भी आपकी मनोकामना हो, प्रेम जीवन, सारी मनोकामना आप बोल दें और इस मोर पंख को ले जाकर आप अपने धन के स्थान पर रख दें, यानी कि जहाँ पर तिजोरी रखते हैं। अगर पैसों की किल्लत है तो पैसे की किल्लत दूर हो जाएगी, अपार धन संपत्ति के मालिक बन जाएंगे। और अगर मान लीजिए आप स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं, तो इस मोर पंख को आप अपने किताबों में रख दें या बैग जो आप स्कूल जाते हैं, जो आप यानी कि बैग लेकर जाते हैं, झोला लेकर जाते हैं, उसमें रख दें। कलाकार हैं तो आप हमेशा इसे अपने पास रखें, यानी कि अगर आप कलाकारी करते हैं और बिजनेसमैन हैं तो बिजनेसमैन यानी कि व्यापार में सफलता के लिए आप अपने बिजनेस जहां व्यापार करते हैं गल्ले के स्थान पर रख दें तो सभी कार्य बनते चले जाएंगे। निन्यानवे प्रतिशत तरक्की मिलेगी, सफलता चारों ओर से आपको यानी घेर लेगी, चारों तरफ से सफलता ही सफलता मिलेगी।
दोस्तों, मोरपंख में एक अद्भुत शक्ति पाई जाती है जो आपके सभी कामों को पूरा करेगी। और अगर आप माँ सरस्वती के पास रखकर फिर इसे आप अपने व्यापार धन के स्थान पर रखते हैं, जैसे कि अलमारी तिजोरी पे, तो धन कभी खाली ही नहीं होगा। आपका घर हमेशा पैसे रुपए से भरा रहेगा, घर में आपको लाभ होगा। या फिर आप चाहें तो इस मोर पंख को अपने पूजा स्थान पर ही रहने दें, जहां भगवान श्री कृष्ण जी की फोटो है वहां पर आप इस मोर पंख को रख दें। कहते हैं ऐसा कहने करने से आपके घर में कभी भी दुख, गरीबी, दरिद्रता, दुर्भाग्य का वास नहीं होता। छूमंतर हो जाती है, गरीबी कोसों दूर चली जाती है। माँ सरस्वती कृपा बरसती है, माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है, भगवान श्री कृष्ण मुरारी मुरली मनोहर की कृपा बरसती है और कार्य क्षेत्र में आपको जबरदस्त सफलताएं मिलती चली जाती है। हर क्षेत्र में आपको लाभ ही लाभ मिलता है, कामयाबी कदम चूमती है। दोस्तों, मोर पंख में अद्भुत शक्ति है, तो इस बार की इस बसंत पंचमी के दिन मोर पंख का ये उपाय जरूर करें, इससे विशेष लाभ होगा, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा। साथ ही आप चाहें तो एक मोर पंख बसंत पंचमी के दिन जरूर लेकर आएँ और आप ले आकर इसे अपने मुख्य दरवाजे पर आप टांग दें। घर में निगेटिविटी या बुरी शक्तियां प्रवेश नहीं करेगी। घर में सकारात्मक ऊर्जा का हमेशा वास रहेगा। माँ सरस्वती की कृपा बरसेगी, धन धान में बरकत होगी, लाभ के योग बने रहेंगे। चारों दिशाओं से धन आगमन के स्रोत बढ़ जाएंगे। कभी भी आपके घर में पैसों की किल्लत झेलनी नहीं पड़ेगी। तो इस प्रकार से आप ये मोर पंख का उपाय जरूर करें। दोस्तों, माँ सरस्वती कृपा से आपके घर में धन धान के भंडार भर जाएंगे, कभी भी धन की झोली खाली नहीं रहेगी। तो आशा करते हैं दोस्तों कि वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी और अगर आई है दोस्तों तो इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कर दीजिएगा और एक लाइक तो बनता है। चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। कमेंट में लिखेगा जय माँ सरस्वती।